बेसिकली डरने की कोई बात नहीं है, ये अच्छी बात है भाई। Bella no need to worry, because उन्होंने बोला ये कोलैप्सिबल है, तो उसका निकल के आ रहा है ना, वो अंदर बाहर जा रहा है, अंदर बाहर जा रहा है, तो वो ऑपरेट करना पड़ेगा अगर बढ़ता है। सो गाइस ये है हमारी BELLA. BELLA BELLA के एक्चुअली मैंने कुछ दिन पहले ना एक अलग सा कुछ नोटिस किया इसके पेट में, एक आ, हल्का सा सॉफ्ट पैच निकल के आ रहा था। यहाँ पे आप देखोगे ना, ये देखो ये देखो ये देखो, ये हल्का सा सॉफ्ट पैच है। मैंने डॉक्टर को दिखाया एक डॉक्टर को, तो उसने बोला कि ये umbilical hernia है। बेसिकली जब वो बर्थ के टाइम पे कॉर्ड कट करते हैं उस समय शायद हो गया, ऐसा उसने बताया, I don't know, उस समय हो गया होगा। ये भौंक रही है। So let's see, I don't know भाई क्या है क्या नहीं है। तो अभी और कुछ नहीं है, सेकंड ओपिनियन जो होती है ना वो लेने जा रहे हैं कि भाई क्या है। एक डॉक्टर ने तो यहाँ पे बोला कि ऐसा है, घबराने की बात नहीं है, इसको ऑब्जर्वेशन में रखो, बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है, अगर नहीं बढ़ता तो टेंशन की बात नहीं है। सो let's see, देखते हैं क्या होता है, दिखाते हैं क्या पता लगता है। बाकी शैतान तो काफ़ी है ये, और एक्टिव भी है काफ़ी, तो वैसे कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बिल्कुल एक्टिव रहती है हमेशा। और बेसिकली इसमें बोलते हैं कि भाई तुम्हारा एपेटाइट तो इसकी कम हो जाएगी और भूख कम हो जाएगी, वॉमिटिंग होगी, तो ऐसा कुछ BELLA के ऊपर कोई भी सिम्टम नहीं है, तो टेंशन वाली बात नहीं है। सो let's see, देखते हैं। मैं कुछ दिनों से इसको नोटिस कर रहा हूँ, पाँच छः दिन से, ऐसा बड़ा तो नहीं है, जितना था उतना ही था। सो, देखते हैं, अभी इसको लेके जाएंगे और let's see. ये जो है ना ये सब समझते हैं। देखो अभी मैं इसको लेके जाऊंगा BELLA को, ये बैठ गई अपनी जगह पे। BELLA चलो चलो BELLA, शुमाइटी। BELLA को मैं ले जा रहा हूँ, कोको को अभी छोड़ के जा रहा हूँ, देखना वो भौंकना शुरू कर देगी। Bye Coco, bye Coco, आजा तू भी आजा। वो देखो भौंकना शुरू, चल आजा, चल चलिए चलो कोको चलो। हाँ लोकेशन भेज दो। सो, दूसरे डॉक्टर है भाई, उनके पास जा रहे हैं। एंड ये है कोको BELLA, जीरो तो बना भूल गया। सो, यही भाई अपना घर पे यही रहता है। कुछ दिन पहले मैं शिप से वापस आया हूँ, अराउंड दस दिन हुए होंगे। एंड वही है, BELLA के साथ जब खेल रहा था तो मैंने देखा यार इसको ऐसा हो गया, एंड काफ़ी वरीड थे हम लोग कि कुछ मेजर ना हो। अभी भी उसने बोला था सर्जरी वगैरह करवानी पड़ सकती है, तो उसके लिए मैं थोड़ा सा वरीड हूँ कि भाई सर्जरी ना करवानी पड़े, ऐसे ही ठीक हो जाए। छोटी बच्ची है ये, एक साल की भी नहीं है अभी, एक साल की हुई है जस्ट। तो BELLA को कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। तो ये खड़ी है अपनी गाड़ी भाई, गाड़ी अच्छा टियागो भी खड़ी है। सो टियागो नेक्सॉन, मैं नेक्सॉन की चाबी लेके आया हूँ। सो let's see, मंगाना पड़ेगा कोको और BELLA। मैं देखता हूँ भाई, घूमना उमना ऐसा लग रहा है। गिलहरी गिलहरी किसी को नहीं छोड़ते भाई, किसी को नहीं भाई। सब बैठ गए हैं, BELLA मैं पापा सब लोग बैठ चुके हैं, कोको, और निकलते हैं। ये देखो, ये इनके साथ सबसे अच्छी बात क्या है ना, कोको और ये जो BELLA हैं इनके साथ आप देखोगे बिल्कुल शांति से गाड़ी में बैठ जाते हैं लोग। हमारे पास हमारी फैमिली में एक और है, वो एक dog, कौन सा ब्रीड है वो, जो टोगो
तो वो बीगल।
बीगल, हाँ बीगल। बीगल जो है भाई वो इतना उत्पात मचाता है गाड़ी में और एक जगह पे बैठता नहीं है नॉर्मली। बट इनको ये छोटे से हैं, इनको आराम से यहाँ पे सो भी जाते हैं कई बार, तो इनको कहीं भी ले जाने में दिक्कत नहीं है। एक तो साइज़ की वजह से भी, दूसरा शांत है मतलब ये गाड़ी में, इनको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है ट्रैवलिंग में, जो मैंने देखा है। कोको तो हमारे साथ कहाँ कहाँ कितनी बार ये पहाड़ों पे अल्मोड़ा की तरफ, नैनीताल की तरफ जा चुकी है। ट्रिप का एवरेज इसमें पाँच हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर दिखा रहा है लास्ट जो ट्रिप रिसेट हुआ था, वो मैंने ही किया होगा।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
पाँच हज़ार किलोमीटर चल चुकी है तब से, हाँ तब से किया ही नहीं है।
चलो तब से नहीं गए।
चौदह का एवरेज दिखा रहा है अप्रॉक्स।
अच्छा।
तो ये ये हल्के हल्के पैर से चलाओगे तो सही एवरेज देगा।
ठीक है, चलो ठीक है।
लाइट फुट रखना है हमेशा। ऑटोमेटिक में भाई आपको ज़्यादा कुछ तो करना होता है नहीं, आपको गियर वेयर चेंज करने नहीं है, आपको बस अपना जो पैर है इसको हल्के से रखना है एक्सीलेटर पे। हल्के से रखोगे अपने आप गाड़ी जो है भागती रहेगी। दो हज़ार आर पी एम वाला रूल भी फॉलो कर सकते हो, दो हज़ार आर पी एम के ऊपर नहीं जाना है आपको। अब बाकी कोको BELLA देखो कितनी शांति, सो गए दोनों I think. सो ये इनकी बहुत सही चीज़ है आ, कि इनके साथ ये प्रॉब्लम नहीं है भाई सोने वोने की किसी भी चीज़ की, ये बढ़िया चीज़ है। गाड़ी में आराम से को लेके जाओ। तो वहाँ खड़े हैं आगे अमित जीजू भाई, वो अपनी हैरियर में। तो उनका प्लान था भाई स्कॉर्पियो एन लेने का, तो स्कॉर्पियो एन तो आपको पता ही है क्या है महिंद्रा का हिसाब। मैं खुद भी एक कभी कभी सोचता हूँ कि X U V seven double O या स्कॉर्पियो एन की तरफ चला जाए, लेकिन चला तब जाएगा ना भाई जब अवेलेबल हो गाड़ी।
तो भाई पहुंचने वाले हैं जगह पे, यहाँ पे डॉक्टर है। टियागो जो है हैरियर पे लगने वाली थी, बिल्ड क्वालिटी का टेस्ट हो जाता है क्योंकि मैं काफ़ी कम डिस्टेंस मेंटेन करके चल रहा हूँ, फॉलो कर रहा हूँ बेसिकली गाड़ी को।
डंडा नहीं लाए ना।
सो भाई ये पहुँच गए हम लोग जहाँ पे दिखाना है, डॉगीज़ हब। ये पेट के बहुत सारे शॉप हैं यहाँ पे। यहाँ पे कुछ pet laser surgery clinic, okay यहाँ पे है एक, इसी पे दिखाना था। यहाँ पे आते ही ना ये डरना शुरू हो जाते हैं कोको BELLA दोनों ही। स्पेशली अभी BELLA को देखोगे आप, अगर वहाँ मैं चला सकता हूँ कैमरा, काफ़ी डरती है। अरे ये देखो भाई, कौन सी ब्रीड है भैया ये? <laughs> ये देखो ऐसा लग रहा है भालू निकल के आया भाई। तो हॉस्पिटल तो सही लग रहा है नहीं? क्या वजन है भाई, रखो उसको, भाग गई हो, हो गया
हो गया ना? पाँच किलो आठ सौ ग्राम का, पाँच पाँच किलो आठ सौ नौ सौ ग्राम।
पाँच नौ सौ। कोको कितना, अरे कोको पतली है इससे, कमाल। पाँच आठ सौ दिखा रहा है इसका। सो भाई यहाँ पे भी जो डॉक्टर थे उनसे भी ओपिनियन ली और डॉक्टर ने बोला ये सर्जिकल केस होता है बेसिकली, डरने की कोई बात नहीं है। ये अच्छी बात है भाई Bella, no need to worry, because उन्होंने बोला ये कोलैप्सिबल है, तो उसका निकल के आ रहा है ना, वो अंदर बाहर जा रहा है, अंदर बाहर जा रहा है, तो वो ऑपरेट करना पड़ेगा अगर बढ़ता है तो। एक दो महीने के लिए देखने के लिए बोला है, एक और डॉक्टर ने यही बताया था। सो let's see क्या होता है भाई। I hope Bella को सर्जरी से ना गुजरना पड़े, छोटी बच्ची है ये, है ना BELLA? सो रिलीफ की बात है भाई। ये ये आप देखो, अभी ये दिख रहा होगा, ऐसा दिखता है। सो आपके डॉगी में अगर ऐसा कुछ आपको दिखाई दे ना, उसका पेट वेट के आसपास हाथ वगैरह लगा के देखा करो, क्योंकि ये एक बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मतलब अगर ये बढ़ता जाए ना, इसको टाइम से ऑपरेट करना ज़रूरी है। बाकी आपका वेट जो है वो आपको बताएंगे भाई कब ऑपरेट करना है, कब ऑपरेट नहीं करना है। लेकिन नीचे आप लोग देख सकते हैं एक सॉफ्ट पैच सा, सॉफ्ट पैच सा आपका जो है रहता है बेसिकली, वो निकल जाता है। हार्निया आपको पता ही है, कोई आपका पार्ट वगैरह अगर टिश्यू टीयर करके बाहर निकल जाए, मतलब उसकी तो क्या बोलते हैं उसकी जगह से, तो एक दिक्कत होती है। और कभी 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 केसेस काफ़ी कॉम्प्लिकेट हो जाते हैं, बट यहाँ वो सीन नहीं है BELLA. तो अच्छी बात है भाई, दो जगह हम लोगों ने कंसल्ट कर लिया, दोनों ही जगह से umbilical hernia बताया।
आप भी अपने डॉग के लिए हमेशा इसको चेक करें, बहुत ज़रूरी चीज़ है ये। अपने नया जो बॉर्न होता है उसमें काफ़ी देखा जाता है केस, तो डरने की बात नहीं है, अच्छी बात है। सो गाइस यही था, इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। नैन अच्छी बात है, एक हैप्पी एंडिंग में एंड हुआ है ये, because कोई सर्जरी कराने की ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। मैं नहीं चाहता कि इसकी सर्जरी हो अभी, क्योंकि इसको एनेस्थीसिया वगैरह देना पड़ेगा, उसके बाद सर्जरी होगी और उसमें थोड़े रिस्क भी रहते हैं। सो let's see, डर गई थी एकदम से, बट अभी ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है नेक्स्ट टाइम। अभी एक दो महीने इसको वॉच करेंगे, फिर देखते हैं। So take care guys, bye bye, and like and subscribe ज़रूर करिएगा चैनल को if you like the vlog. Take care, bye, जय हिंद।